दोस्तो नमस्कार मैंने इसके पहले जो वीडियो बनाया था वो बनाया था How to remove error in busy accounting software with rewrite option दोस्तो अब जो मैं आपको option बताने जा रहा हूँ उससे आप चाहें अगर आपका error नहीं remove होता है तो आप उस option से भी कर सकते हैं तो दोस्तो वो option का नाम है re-index database तो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं कि अगर आपकी जो company वो open हो रही है error remove नहीं हुआ rewrite से तो आप re-index database कर सकते हैं आपको simply यहां पर you can proceed करके okay कर देना है और आप देख सकते हैं financial year 2021 हमारा re-index हो चुका है अगर आपका एक ही company में 3-4 साल का data है तो आप से वो हर बार पूछेगा हर एक year के लिए अलग-अलग देखा दोस्तों कितनी आसानी से indexing हो गई इसी तरह आपको अगर suppose करिए आपकी company open नहीं हो रही है तो आप यहां पर company menu में यहां पर आप देख सकते हैं re-index database फिर आपको यहां पर जिस जो भी company आपकी error दे रही है open नहीं हो रही है उसको select करना है और उसे re-index कर देना है तो दो तरीके हैं एक आप अंदर से भी कर सकते हैं और एक आप बाहर से भी कर सकते हैं दोस्तों कैसा लगा आपको अगर आपके लिए यह फाइदे मन्द हुआ आपके लिए मददकार साबित हुआ तो आप मेरे वीडियो को like, share जरूर कर दीजेगा और subscribe और bell icon भी दबा दीजेगा धन्यवाद